हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ लौकी का एकदम ज़ोरदार recipe. ये recipe आपको बहुत ही पसंद आने वाली है। पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। इतनी मज़े की ये लौकी बनती है ना, बच्चे भी आपसे ना मांग मांग कर खाएंगे। तो देर किस बात की, चलिए जल्दी से करते हैं वीडियो को शुरू। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने एक लौकी लिया है जिसको मैंने अच्छे से छील के धो लिया है। अब इसके जो आगे पीछे का हिस्सा है ना, उसको कट करके हटा देंगे, बीच से आधा कर लेंगे और इस तरीके से अब इसको गोल गोल स्लाइस में कट करेंगे। अगर आपकी लौकी बड़ी है ना तो आप क्या कर सकते हैं, बीच से चीरा लगाकर भी आप इसे कट कर सकते हैं। तो मेरी इस तरीके की लौकी है तो मैंने इस तरीके से कट किया। अब इस तरीके से सभी को मैंने कट कर लिया है। अब इसमें डालेंगे हम लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, थोड़ा सा इसमें डाल देंगे धनिया पाउडर और थोड़ा सा इसमें डालेंगे नमक। इन सभी चीज़ों को डाल के हमें बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स करना है। तो हाथों से पहले हम इस तरीके से मिक्स कर लेते हैं। मसाले की कोटिंग हमारी लौकी पे बहुत ही अच्छी तरीके से हो जानी चाहिए। अब हम इस तरीके से हम कटोरे को इस तरीके से कर देंगे। इससे क्या होगा कि लौकी पे जो जितना भी नीचे एक्स्ट्रा में बर्तन में मसाला है ना, वो सारा मसाला हमारे लौकी पे लग जाएगा। अब क्या करेंगे, बिल्कुल अच्छे से मसाला देखिए कोटिंग अच्छे से हो चुका है। अब इसे ढककर हम रख देंगे पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट के बाद आप देख सकते हैं हमारी लौकी जो है काफ़ी अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो गई है। देखिए पानी छोड़ चुका है। अब यहाँ पर हमें ज़रूरी है दो चम्मच बेसन डालने का। तो अभी तो मैं दो चम्मच बेसन डाल रही हूँ, ज़रूरत पड़ेगा तो और डालूंगी। अब इसे क्या करेंगे, हाथों से इस तरीके से इसे मिला देंगे। और यहाँ पर मुझे कम लगा था बेसन तो मैंने एक चम्मच और डाल दिया। लगभग मैंने तीन चम्मच बेसन का यहाँ पर यूज़ किया है। फिर दोबारा से हम इस तरीके से कर देंगे कि बेसन की जो कोटिंग है ना बहुत ही अच्छी तरीके से हमारी लौकी पे आ जाए। इससे हमारी जो लौकी है ना बहुत ही मज़े की बनेगी। अब यहाँ पर मैंने लिया है तवा। तवा पर डाल देंगे हम थोड़ा सा तेल और तेल को डालकर हम जो है हमारे तवा पे जितना भी लौकी आएगा आप उतना तवा आप डाल दीजिएगा। अब मैंने तवा पे एक एक करके हमें इस तरीके से लौकी को डाल देना। अब लौकी को डाल के हमें जो है दोनों तरफ से अच्छे तरीके से फ्राई करना है। जब ये एक तरफ से अच्छे से फ्राई हो जाए तो हम उसको पलट देंगे और बस उलटते पलटते हमें लौकी को फ्राई करना है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं इसे उलटते पलटते लौकी को अच्छे से फ्राई कर रही हूँ। तो मैं यहाँ पर मैं चाकू के सहायता से इसको मैं निकाल रही हूँ। इससे निकालने में मुझे बहुत ही आसानी होता है, इसलिए मैं उसे उलटते उलटती हूँ इसी से चाकू से। अब यहाँ पर अच्छी तरीके से लौकी फ्राई हो चुका है। इसी तरीके से मैं सभी को फ्राई करके तब मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, लौकी अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब मैंने यहाँ पर लिया है कढ़ाई और कढ़ाई में मैंने डाला है मस्टर्ड ऑयल। आप जो ऑयल खाते हैं आप उसका यूज़ कर सकते हैं। फिर इसमें डालेंगे आधा चम्मच ज़ीरा, थोड़ा सा इसमें डाल देंगे हरी मिर्च, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे और प्याज डाल के हम थोड़ा सा इसको क्रिकल होने देंगे। प्याज का हल्का सा हमें कलर चेंज करना है, ज़्यादा कलर चेंज नहीं करना है। तो यहाँ पर प्याज का कलर चेंज हो गया है तो दो चम्मच के लगभग मैं डाल रही हूँ इसमें जिंजर गार्लिक का पेस्ट। और जिंजर गार्लिक का पेस्ट डाल के हमें ना इसको अच्छे से भूनना है ताकि जो इसका जो कच्चापन होता है ना वो दूर हो जाए। अब यहाँ पर डालेंगे हम कुछ बेसिक मसाला, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, थोड़ा सा इसमें डालेंगे भुना पिसा जीरा, थोड़ा सा इसमें डालेंगे काली मिर्च पाउडर और थोड़ा सा इसमें डाल देंगे हम टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालिएगा। आपको आप जितना नमक खाते हैं, लेकिन याद ध्यान दीजिएगा कि हमने लौकी में भी नमक डाला है। उसके बाद हमें इसमें डालना है थोड़ा सा पानी और पानी डालकर मसालों को हमें बहुत ही अच्छी तरीके से भूनना है। यहाँ पर मसालों को भूनना बहुत ही ज़रूरी है। जब तक मसाला अच्छे से नहीं भुनेगा ना सब्जी मज़े की नहीं बनती है। तो ये चीज़ का आप ध्यान रखिएगा, मसालों को हमें बहुत ही अच्छी तरीके से भूनना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं मसाला थोड़ा अच्छे से भून चुका है। तो मैंने इसमें डाल दिया एक मीडियम साइज़ का टमाटर। टमाटर को भी डाल के हमें थोड़ा सा सॉफ्ट कर लेना है।
तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर टमाटर भी काफ़ी अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो गया है, तो स्पैचुला की सहायता से मैं इसे इस तरीके से मैश कर लेती हूँ। और फिर इसके बाद मैंने यहाँ पर डाला है कसूरी मेथी। कसूरी मेथी डालकर मैं इसे बिल्कुल अच्छी तरीके से मिला देती हूँ। कसूरी मेथी आपके पास है तो ज़रूर से डालिएगा, इसमें सब्जी का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। अब यहाँ पर मैंने लिया है दही। दही को मैंने अच्छे से फिट लिया, उसके बाद मैं इसमें डालूंगी। गैस का फ्लेम लो करके दही को डालेंगे, इससे दही आपका बिल्कुल भी फटेगा नहीं। स्टार्टिंग में आपको लग रहा हो कि दही फट गया, लेकिन ये फटा नहीं, आप देखिएगा बहुत ही मज़े का ये लौकी बनता है। अब दही आप ज़रूर से डालिएगा, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, बिल्कुल एकदम एक पनीर जैसा टेस्ट आता है। अब यहाँ देखिए हमारा मसाला काफ़ी अच्छी तरीके से भून चुका और ग्रेवी देख रहे हैं आप मसाले की, देखिए कितना चटपटा लग रहा है, देखते ही आपके मुँह में पक्का पानी आ गया होगा। तो चलें, मसाले तो अच्छे से भून चुका है, अब इसमें डाल देते हैं हम पानी। हमें अब लौकी को थोड़ा सॉफ्ट करना है ना, तो इसके लिए हम पानी डालें ग्रेवी के लिए। अब हम इसमें डाल देंगे एक एक करके हम अपना लौकी। लौकी को मैं इसमें डाल देती हूँ। फिर मुझे ना लगा कि थोड़ा सा पानी कम है, तो फिर मैंने यहाँ पर ऊपर से मैंने थोड़ा सा और पानी डाल दिया, क्योंकि लौकी से नीचे पानी था, लौकी से थोड़ा सा हमें ऊपर ही पानी चाहिए लौकी को सॉफ्ट होने के लिए। अब यहाँ पर मैंने पानी डाल दिया, उसके बाद हमें क्या करना है, ढककर हमें इसे गलने तक पकाना है। तो फिर पका लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ढके हुए मुझे सिर्फ दो से तीन ही मिनट हुआ है और हमारा लौकी ना यहाँ पे काफ़ी अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो गया। आप देख पा रहे होंगे लौकी हमारा बहुत ही अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो चुका है। बस हमें इतना ही ग्रेवी चाहिए था, आपको जितना चाहिए आप अपने हिसाब से ही रखिएगा। उसके बाद देखिए लौकी तो बिल्कुल अच्छी तरीके से सॉफ्ट है, ये हमारी सब्जी तो बिल्कुल अच्छी तरीके से रेडी हो गई। ग्रेवी भी बहुत ही अच्छा है, आपको दिखने में थोड़ा सा अजीब सा लग रहा है कलर, लेकिन बाद में जब भी ठंडा होगा ना तो बहुत ही मज़े का लौकी बनेगा। अब यहाँ पर मैंने डाल दिया थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़ा सा धनिया की पत्ती, और यहाँ पर कर देंगे गैस को बंद और इन सभी चीज़ों को बिल्कुल अच्छी तरीके से मिला लेंगे। जिस जितनी जितनी लौकी आपकी जैसे जैसे ठंडी होगी ना, आपका जो ग्रेवी है उतना ही गाढ़ा होता जाएगा और लौकी का जो कलर है ना बहुत ही अच्छा आएगा सब्जी का। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी लौकी बनकर है बिल्कुल रेडी। कैसे लगी आपको मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।